नमस्कार, स्वागत है आपका chamatkari totke चैनल पर। दोस्तों, महिलाओं को अक्सर ये शिकायत रहती है कि पति उनकी बात नहीं सुनते हैं, उनका कहा नहीं मानते हैं और ना ही उनकी तरफ ध्यान देते हैं। अगर आपको भी आपके पति से ऐसी ही शिकायतें रहती हैं तो आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं ज्योतिष के ऐसे उपाय जिनको करने से आपकी सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा और आपका पति आपका कहा मानने लगेगा और आप पर लट्टू रहेगा। आइए जानते हैं क्या है ये उपाय। तो वीडियो को पूरा देखें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें। पहला है शिव पार्वती और कात्यायनी देवी की पूजा। कहते हैं कि भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करने से वैवाहिक जीवन की सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। इसके साथ ही महिलाएं और कुंवारी कन्याओं को रोजाना कात्यायनी देवी की पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने से आपका पति आपसे प्यार करने लगता है तो वहीं कुंवारी कन्याओं को योग्य वर मिलता है। दूसरा है शुक्र के मंत्र का जाप। ज्योतिष में शुक्र को प्रेम, सौंदर्य और आकर्षण का कारक माना जाता है। यानी कि शुक्र का शुभ प्रभाव हो तो आपके जीवन में प्रेम, सौंदर्य और आकर्षण की कमी नहीं रहती और सुखी वैवाहिक जीवन जीने के लिए इन तीनों ही चीजों का होना बेहद जरूरी माना गया है। शुक्र के शुभ प्रभाव को प्राप्त करने के लिए महिलाओं को रोजाना शुक्र के बीज मंत्र का जाप करना चाहिए। ये मंत्र इस प्रकार है: ओम द्रा द्री द्रो सह शुक्राय नमः। तीसरा है मीठा पान देवी को अर्पित करें। कहते हैं कि माँ लक्ष्मी को मीठा पान अर्पित करने से भी दाम्पत्य जीवन में रस खुलता है और पति अपने जीवन संगनी के बातों को तवज्जो देता है। अगर आप रोजाना नहीं चढ़ा सकते हैं तो कम से कम हर शुक्रवार को माँ लक्ष्मी को मीठा पान जरूर अर्पित करें। इसके अलावा लक्ष्मी माता को इत्र अर्पित करने से भी पति के साथ आपके संबंध में सुधार होता है। चौथा है लौंग पर 21 बार फूंक मारें। शनिवार की अर्धरात्रि में 7 लौंग लेकर उस पर 21 बार अपने पति का नाम लेकर फूंक मारें और अगले रविवार को इसको आग में जला दें। इस प्रयोग को लगातार 7 बार करने से पति के अलावा अन्य किसी का भी vashikaran किया जा सकता है। प्रयोग पूरा होने के बाद 2 से 3 हफ्ते बाद आपको इसका असर दिखाई देने लगेगा। अगर आपके पति किसी अन्य स्त्री पर अक्सत हैं और आपको अपशब्द बोलने के साथ ही लड़ाई झगड़ा करते हैं तो हर रविवार को शाम के समय अपने घर और शयन कक्ष में गूगल की धुनी दें। धुनी करने से पहले उस स्त्री का नाम लें और ये कामना करें कि आपके पति उसके चक्कर से शीघ्र ही छूट जाएं। श्रद्धा और विश्वास के साथ करने से आपको लाभ मिलेगा। अगला उपाय है शुक्ल पक्ष के पहले रविवार को प्रातःकाली बेला में स्नान करने के बाद अपने पूजा स्थल पर जाएं। एक थाली में केसर से स्वास्तिक बनाकर गंगा जल से धुला हुआ मोती शंख, अब गंधक, फूल और बताशे आदि से इसका पूजन करें। पूजन में गाय के घी का दीपक जलाना जरूरी है। अब स्फटिक की माला लेकर ओम ह्रीं वंशित में वशमाय स्वाहा का जाप करें। प्रतिदिन एक माला का जाप एक माह तक करने से किसी का भी vashikaran कामयाब हो सकता है। जिन स्त्रियों के पति किसी अन्य स्त्री से प्रेम करने लगे और आपसे दूर रहने लगे और लड़ाई झगड़ा करते हैं तो गुरुवार या शुक्रवार की रात में 12 बजे पति की चोटी से कुछ बाल काट लें और उसे किसी ऐसे स्थान पर रख दें जहां आपके पति की नज़र न पड़े। ऐसा करने से आपके पति की बुद्धि का सुधार होगा और वह आपकी बात मानने लगेंगे। कुछ दिन बाद इन बालों को जलाकर अपने पैरों से कुचलकर घर से बाहर फेंक दें। यदि ये प्रयोग मासिक धर्म के समय किया जाए तो ज़्यादा कारगर सिद्ध होगा। और आखिरी उपाय है दोस्तों, चंडी स्त्रोत का पाठ करना। एक पान का पत्ता लेकर उस पर चंदन और केसर का पाउडर मिलाकर रखें। अब लाल कपड़े पर माँ दुर्गा की प्रतिमा स्थापित करें और पान को माँ के चरणों में रखें। माँ दुर्गा की फोटो के सामने बैठकर चंडी स्त्रोत का 43 दिन तक पाठ करें। पाठ करने के बाद पान के पत्ते में रखे चंदन और केसर पाउडर का तिलक अपने हाथ पर लगाएं। तिलक लगाने के बाद अपने पति के जाएं। यदि उस समय आपके पति ना हो तो उसकी फोटो के सामने जा सकते हैं। पान का पत्ता प्रतिदिन नया लें। याद रखें कि पत्ता कटा हुआ नहीं होना चाहिए। इसके साथ ही ये प्रयोग केवल शुक्ल पक्ष में ही करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थे पति को अपना दीवाना बनाने के उपाय। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।